तो हलो फ्रेंड आप सब कैसे हो उमीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे मिश्टर और मिसेज ब्लोग में आप सब का स्वागत है तो गाइस आपने बालों में बहुत ज़्यादा प्रोबलम होती है दूमुहे बाल होते है जहरते बहुत है डेंडरों को जाते है तो इसके ल मैं बालों के लिए मेदी बना रही हूँ को मैंने लिया है तो इसको हम कैसे बनाएंगे तो हमारे वीडियो में बने रहे तब तक के लिए इसको हम सायन में कर देते हैं तू मैंने लिया है इसमें लोहय की कराही इसले लिया है ज़ोटी सी कराही की तो इसको हमां काटके अच्छे से मिला लेते हैं पानी में नियाक लिए चाय पत्ती का पानी में लिया है मैं ने लिया दू लन लिया है इसको अच्छे से हमे इसको इसक आपके और साइड मे रख दिया है ना ठना होने के लिए तो अब हम alternate महें को काट लेते हैं तो इसको हम अच्छे से काट लेते हैं आप इसको चाहे छनी में छान सकते हैं वकि मैं ऐसे ही इसको भिगाऊंगी पानी में काट लेते हैं तो इसको हम दोनों को अच्छे से तो देखिए इसमें और इसमें कितना फरक है तो हमने दोनों मेदी ले लिया है अब इसमें हम इलाएंगे आउला पाउडर तो आउला पाउडर हम हम इसको कैची के सारे से खोन लेते हैं तो देखिए अंदर से इसकी ऐसी पैकिन है अब इसको भी हम काट लेते हैं अच्छे से तो देखिए मेहदी की तरह यह भी बारिक बारिक यानि पतला है तो इसको हम यह हमारे डेंड्रोक के लिए और बालों को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा बात मदद करता है ततर्य रीज del ao पॉर्डर लिया हूं है अब इसको अच्छे से हम तीमों को मिला लेते हैं पहले चंवत्प्र से सारे को आ है है तो देखिए मैंने अच्छे से मिला लिया है तो अब हम ने चाय पत्ति के पानी बना रखा है अब इसको हम इसे में छान के डालेंगे तो मैंने इस चननी से ही छानूंगी तो पहले मैं थोड़ा से पानी डाल की इसको अच्छे से मिला लेती हूं तो इसमें हम पूरा पानी मिला देते हैं तो इसको तो देखिये हम पानी मेरा कम पढ़िया था तो फिन मैंने जो पानी बचा के रखा था तो उसको मैंने इसमें समाल किया है तो गायस इसको हम अभी विगा देते हैं तो हम सुबह इसको लगाएंगे तो अभी हम इसको और पानी हम डालेंगी इसमें आप चाहिए गरम पानी डाले या तो नोर्मल पानी या थंडा पानी भी डाल सकते हैं जदा थंडा नहीं हो नलका पानी होना चाहिए तो गाई से चम्मस से नहीं हो रहा था तो मैंने ऐसा लिए जो छांचो फेड़ते हैं बेसनोसन तो उसको लिए है इससे क्या मेरा अच्छे से फेट जाएगा तो देखिए इसको अच्छे से में से फेट लेती हूं इसको मिलाना जाता है तो इसने क्या यह यह फेट लेते हैं तो इसके अच्छे से यह मिक्स हो जाए तो देखिए यह हो रहा है इसको और अच्छे साप मिला लेते हैं तो गाइस मुझे ज्यादा इंग्लीस नहीं आती है तो मेरे बच्चे इसे बोल देंगी ममी आप सीखो सीखो तो गाइस आप सब को मेरी वीडियो कैसी लगती है एसे लिए जरूर बताना और हमारे वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले आप सब मुझे सपोर्ट करोगे तो गाइज देखिए इसका मेरी को सारा लंज खतम हो गया है तो इसको हम अब छोड़ देते हैं पूरी रात अच्छे से भीगेगी तब तक के लिए मेरे वीडियो में बने रहे अब मिलते हैं आपको हम सुबह तो गाइस गुड मॉनिंग तो देखिए हमारी मेरी अच्छे से भीग चुकी यानि अच्छे से फूल चुकी है अब हम इसको बाल में लगाएंगे देखिए तो गाइस अब हम इसको बाल में लगाएंगे कैसे लगाएंगे इसको हम तो हमारे बाल मैं अपने बाल में आपको लगा के दिखाती हूं कैसे लगा रही हूं मैं इसको तो मेरे वीडियो पसंद आई हो तो आप सब लाइक शेयर कमेंड करके ज़रूर बताना और मेरे चैनल को जो नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें तब तक के मेरे वीडियो में बने रहे हैं तो देखिए गाइस तुम्हें ऐसे लगा रही हूं ऐसे से अपने मांग निकालते ना बालों की तो ऐसे हम एक जड़ हटा के बालों का ऐसे से लगाएंगे तो देखिए मेरे बाले से सफेद हो रहे हैं तो इसलिए मैं लगाती हूं तो ऐसे करके मैं पूरे बाल में लगा ल थुप इसका देखी मैंने अच्छे से लगा लिया है तो देखिए का र्ग डिका कैसा कर दो इतना अच्छा चड़ाए तो इतना अच्छा हमारे बाल EU में भी रंग आएगा तो इसको हम रखेंगे कम से कम नाई तो दो गंटा रखेंगे तो अच्छे से ये हमारा बाल में सेट हो जाएगा यानि अच्छे से ये मिल जाएगा तब तक के लिए बाई बाई